नेसो वास पॉपडर जो की बनाया जाता है सिपला पार्मा के दुवारा बनाया जाता है नेसो वास पॉपडर जो की नूजल सॉलुशन से इसके अंदर सॉडियम क्लॉराइड पॉपडर है जो की 4 mg और 200 ml की बोतल में रग डाल के पीना पड़ता है तो यह क्या की 6 से रहता ह है जिसका MRP 19.75 रुपीज रहता है तो इस वीडियो में मैं इसका यूजस, बेनी पेट, साइड पेट कैसे यूज होता है ट्रक कैसे काम करें का सिप्टी एडवाइस क्या रखने का है डूज मी सुझा तो कैसे लेने का और इसका सब्स्ट्यूट कौन-कौन सा अविलेबल बात है इस वीडियो में मैं सेयर करूंगा ताक कि आपको नेसर वास सैसे के बारे में संपून जांकारी मिल सकें तो यह वीडियो के वहल एजूकेसं परपस के लिए है, तोmas साइड पर लिए जोकि नोजल सॉलूशन से और ये 19 रुपे के करीब इसका MRP रहता है 7.5 ग्राम का रहता है और सिपला फार्मा के दुवारा बनाया चाता है इसके अंदर sodium chloride, sodium bicarbonate and gelatin active ingredient इसके अंदर डालागे ये non-medicated strides से जोकि prevention करता है और irritation से फ्री रखता है और nozzle और sinus के washing करता है नेचो वास जोकि strides kit है जिसके अंदर नेचो वास डाला गया है ये 200 ml की पानी की बोतल में लेके आपको एक लेना पड़ता वास करना पड़ता तो ये क्या कि नेचो वास से से जोकि क्या करता है कि 7.58 gram का ये powder रहता है जोकि dry powder रहता है ये क्या करता है कि effectively drying करता है mucos को और sinus को जिससे क्या होता है कि nasal का muculari clear हो जाता है और ये क्या करता है कि nasal drifts की sinus को pressure को कम करता है जैली टिल्स इसके अंदर डाला गया है जो कि क्या करता है कि नेजल के मेंबरेंस को फ्री रखता है और नेजल कैविलिटरिस को कम करता है और यह इनिविट कर देता है उसे बैक्ट्रेक के फिक्वेंट्री को जो कि सीनेस इंफेक्शन में होता है सेले नेजल इरिटेशन को क करने का तो इसको यूज किन किस में किया जाता है जैसे कि इसको रेनो सिनाटीस में यूज किया जाता है वाइरेल अपर इस्परेस्टिक इंपेक्शन में इसको यूज किया जाता है एलजिक रेनाटीस में इसको यूज किया जाता है एट्रोपिक रेनाटीस में यूज किया आइडिये वहाँ पूसकते हो चैनल पे और वीडियो पे पहली बार आप विजिट कियो तो हमारे चैनल को जुरू सस्क्राइब करें साथ में जो बैल आइकन है उसको दबाए ताकि जब भी मैं नेक्स वीडियो अप्लोड कुरो तो आप तक एक नोड़ी किसम पहुंच नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखें